दोस्तों, एशिया कप 2023 में भारत की टीम अपना दूसरा मैच नेपाल के खिलाफ खेलेगी। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि भारत नेपाल का ये ब्लॉकबस्टर मैच किस तारीख को कितने बजे स्टार्ट होगा, टीम इंडिया के Playing 11 में कौन से बदलाव किए जाएंगे और भारत के पास सुपर चार में जाने का कौन सा अंतिम रास्ता है। तो ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसीलिए आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखें, वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर ले। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम आपको बता दें कि अगर आप एशिया कप से रिलेटेड कोई भी न्यूज सबसे पहले पाना चाहते हैं तो हमें टेलीग्राम पे फॉलो करें। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम वीडियो में आगे बढ़ते और एशिया कप 2023 में भारत नेपाल के मैच से रिलेटेड कंप्लीट इंफॉर्मेशन दे देते हैं। तो सबसे पहले मैं आप लोग को बताना चाहूंगा कि भारत नेपाल का जो ये मैच होगा वो मैच कैंडी यानी कि पल्लेकेले स्टेडियम में ही खेला जाएगा और इस दिन भी बारिश होने के ठीक ठाक चांस है, यानी कि इंडिया नेपाल के मैच में भी बारिश होने के कुछ आसार नजर आ रहे हैं। तो आइए जानते हैं इस मैच के लिए टीम इंडिया के Playing 11 में होने वाले कुछ बदलाव के बारे में। तो भारत की टीम अपने Playing 11 में सबसे पहले जो बदलाव कर सकती है वो होगा शार्दुल ठाकुर को बाहर करके मोहम्मद शमी को Playing 11 में इंक्लूड करना, क्योंकि मोहम्मद शमी काफी बढ़िया गेंदबाज है और टीम इंडिया अपने बैटिंग ऑर्डर में भले ही डेप्थ चाहती हो, लेकिन उस चक्कर में टीम इंडिया का बॉलिंग लाइनअप वीक हो सकता है। तो इस वजह से शार्दुल ठाकुर को बाहर बिठा करके मोहम्मद शमी को टीम इंडिया की मैनेजमेंट अपने Playing 11 में इंक्लूड करना चाहेगी और इसके बाद टीम इंडिया के Playing 11 में और कोई भी बदलाव नहीं होगा, क्योंकि केएल राहुल अभी पूरी तरीके से फिट नहीं है, तो ईशान किशन ही विकेट कीपिंग का जिम्मा अपने कंधों पे उठाएंगे। तो अब बात करते हैं भारत नेपाल के इस शानदार मैच के डेट्स के बारे में। तो ये ब्लॉकबस्टर मैच 4 सितंबर को स्टार्ट हो जाएगा, यानी कि 4 सितंबर को आप सभी को भारत नेपाल के बीच एक महामुकाबला देखने को मिलेगा। और इस मैच के टाइमिंग के बारे में बात करें तो इंडियन स्टैंडर्ड टाइम के अकॉर्डिंग दोपहर 3 बजे से ये ब्लॉकबस्टर मैच स्टार्ट हो जाएगा। और इस मैच में अगर टीम इंडिया जीतेगी तो टीम इंडिया आसानी से सुपर फोर में चली जाएगी। हालांकि टीम इंडिया 100% जाएगी, क्योंकि नेपाल जैसी टीमों को हराना भारत के लिए कोई बड़ी बात नहीं होगा, लेकिन फिर भी टीम इंडिया चाहेगी कि नेपाल को हरा करके आसानी से एशिया कप 2023 के सुपर फोर में जाया जाए। और इस मैच के लाइव स्ट्रीमिंग डिटेल्स के बारे में बात करें तो टेलीविजन में सभी मैचों को स्टार स्पोर्ट्स और इसके साथ ही
डीडी स्पोर्ट्स पे लाइव दिखाया जाएगा। और मोबाइल फोन एप्लीकेशंस के बारे में बात करें तो मोबाइल में आप लोग डिज्नी हॉटस्टार पर बिल्कुल फ्री में एशिया कप के सभी मैचों का सीधा लाइव प्रसारण पे मोबाइल के माध्यम से देख पाएंगे। तो ये था एशिया कप 2023 में भारत नेपाल के मैच से जुड़ी सभी जानकारी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर ले। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।